जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि Dream11 या किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन में अगर आप लोग स्मॉल लीग खेलते हो या GRAND LEAGUE खेलते हो तो उसमें आपको बेस्ट से बेस्ट टीम कैसे बनाना है, यानी कि आपको सबसे बेस्ट टीम कैसे बनाना है उसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ। जितना भी कंसेप्ट हो सकता है सब कुछ इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी मिलेगी। तो मान लो यहाँ पे दो टीम है, टीम ए और टीम बी, इन दोनों के बीच यहाँ पे टी ट्वेंटी का मैच हो रहा है, ठीक है। अब टी ट्वेंटी का मैच हो रहा है तो यहाँ पे देखिएगा इसका कंसेप्ट क्या कहता है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बस आपको वीडियो को अंत तक देखते रहना है, पूरा डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा कि टीम कैसे बनाया जाता है। उसके बाद आप लोग स्मॉल लीग भी जीतोगे और GRAND LEAGUE भी जीतोगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे इन दोनों के बीच मैच हो रहा है। अब मान लो यहाँ पे टॉस हुआ, ठीक है, टॉस हुआ और टीम ए यहाँ पे टॉस जीत गया। अब देखो मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग टीम बनाना चाहते हो तो आपको सबसे पहले टॉस के बारे में जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि मान लो यह पहले बैटिंग लिया या पहले यह बैटिंग लिया, टॉस मान लो ए जीता है टॉस, तो पहले यह बैटिंग करेगा कि बॉलिंग करेगा, इस पे बहुत ही ज़्यादा कुछ यहाँ पे डिपेंड करता है कि कौन मैच जीतेगा। उसके बाद आपको पिच रिपोर्ट के बारे में भी पता करना होता है, पिच रिपोर्ट यह भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद आपको प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में भी पता करना होता है, ठीक है, और रिसेंट फॉर्म जो होता है प्लेयर्स का उसके बारे में भी पता करना होता है। यह सभी कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और प्लेयर स्टेट्स के बारे में भी पता करना होता है, ठीक है। तो प्लेयर स्टेट्स का तो आपको मेरे वीडियो में मिल जाएगा, जब आप लोग मेरा चैनल से जुड़ोगे और वीडियो देखोगे तो वीडियो में स्टेट्स के बारे में बता देता हूँ, ठीक है, और रिसेंट फॉर्म के बारे में भी मैं उसके बारे में बताता हूँ। अब बात करते हैं यहाँ पे मान लो टीम ए टॉस जीत करके पहले यहाँ पे यह पहले मान लो बॉलिंग ले लेती है, ठीक है, पहले बॉलिंग ले लेती है। तो जब पहले यह बॉलिंग लेगी तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि यहाँ पे जो पिच है, यह पिच जो है बॉलर को थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी, मतलब बॉलर को थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट करेगी खास कर, खास करके फर्स्ट इनिंग में, और ज़्यादा ये स्कोर, उतना ज़्यादा ये स्कोर नहीं हो पाएगा, यानी कि 160 से लेकर के 170 के आसपास में स्कोर हो सकता है। कहने का मतलब यही है, इसीलिए यह पहले बॉलिंग लिया है। अगर बैटिंग पिच होता 200 प्लस रन बन सकता था, तो यह पहले बैटिंग लेता और 200 प्लस रन बनाने की कोशिश करना। और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यह इसने बॉलिंग लिया है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पे चेजिंग करना आसानी हो, आसानी होगा, ठीक है, चेजिंग करना आसान होगा। और दूसरे, दूसरे जब इनिंग में यह बॉलिंग करने आएगी तो उस कंडीशन में बैटिंग करना आसान होगा, ठीक है, इसलिए इसने यहाँ पे पहले बॉलिंग लिया है और इसको पहले बैटिंग किया है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होगा और बॉलर को यहाँ ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी, इसके चलते इसने बॉलिंग ले लिया और इसको बैटिंग करने के लिए दिया और यह स्कोर करेगी तो 160, 170, या 180 इसी के आसपास में स्कोर करेगी, चाहे बैटिंग पिच हो तभी। बैटिंग पिच होता है और वहाँ पे बॉलर को सपोर्ट नहीं मिलेगा तो यह पहले बैटिंग ले लेगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। अगर बॉलर को सपोर्ट नहीं मिलेगा तो यह पहले बैटिंग ले लेता, लेकिन इसको पता चल गया कि पहले बॉलर को सपोर्ट मिलेगा, शुरुआती ओवर में विकेट गिर सकता है, तो इसलिए इसने इसको पहले बैटिंग दे दिया, ठीक है, बैटिंग पिच है तब भी, तो इसलिए यह सभी कंडीशन आपको पता होना चाहिए। तो मान लो इसको पहले बैटिंग दे दिया, अब यह बाद में बॉलिंग करेगी, तो आपको यहाँ पे टीम कैसे सेलेक्ट करना, ध्यान से सुनिएगा। अब मान लो यहाँ पे पहले यह बैटिंग करने जाती है तो इसके दोनों ओपनर आएंगे, तो यहाँ से आपको यहाँ पे केवल एक ही ओपनर लेना होता है, ठीक है। आपको टीम कैसे बनाना होता है, यहाँ पे केवल एक ही ओपनर लेना होता है। यहाँ पे मैं बैट्समैन को लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको केवल एक ही ओपनर लेना होगा, ठीक है। कारण क्या है, कारण यह है कि शुरुआती ओवर में विकेट गिरेगा, ठीक है, विकेट गिर सकता है, इसलिए इसने पहले इसको बैटिंग दिया है, तो इसके एक ओपनर को लेना होगा। और यहाँ पे जो इसका दो फास्टर बॉलर दिख रहा है ना, यह दोनों फास्टर बॉलर को लेना होगा जो कि पावर प्ले में और डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं। इन दोनों फास्टर बॉलर को आपको कंफर्म लेना होगा। यहाँ पे मैं आपको एक, एक, एक और पॉइंट बता देता हूँ कि मान लो पहले यह बॉलिंग कर रही है ना, यह टीम पहले बॉलिंग कर रही है, तो इसके फास्टर बॉलर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए, क्योंकि इसके फास्टर बॉलर को विकेट ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा। कारण क्या है कि मान लो यह 170 रन बनाएगी तो इसका 9 विकेट गिर जाएगा, 170 रन बनाएगी तो इसका 9 विकेट गिर जाएगा। क्यों गिर जाएगा? क्योंकि यह रन ज़्यादा से ज़्यादा बनाने की कोशिश करेगी। 180 भी बनाएगी तो इसके लिए कम है, क्योंकि यह चेजिंग कर सकता है और इस ग्राउंड पे चेजिंग होने वाला है, इसलिए इसको इसके पास 180 200 प्लस रन भी बना देगी तो इसके लिए कम है। तो जितना ज़्यादा रन बनाना चाहेगी बना सकती है, लेकिन रन बनाने के चलते इसका विकेट ज़्यादा गिरेगा, ठीक है, विकेट ज़्यादा गिरता है। उसके बाद जब यह बॉलिंग यह बैटिंग करने आएगा, सेकेंड इनिंग में यह बैटिंग करने आएगा, तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में यह होगा कि इसको बैटिंग करना आसान होगा। और मान लो इसके पास यह इसने बैटिंग किया और 174 रन बनाया, मान लो इसने 74 रन बना दिया 174, तो इसको केवल 175 रन ही बनाना है, 175 रन ही बनाना है। और इसके पास 20 ओवर है, इसके पास 20 ओवर है, तो इसको पता है कि 175 रन बनाना है, तो शुरुआती ओवर में थोड़ा सा रोक करके भी खेलेगा और बाद में जब वो ऐसा सिचुएशन आएगा, जब स्पिनर आएंगे तो वहाँ पे उसकी पिटाई करके यहाँ पे रन बना लेगा। और सेकेंड इनिंग में स्पिनर को थोड़ा सा, सबसे पहले यहाँ पे सुनिएगा, सेकेंड इनिंग में स्पिनर को विकेट मिलता है, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सेकेंड इनिंग में स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिलता है, ठीक है। सेकेंड इनिंग में यहाँ पे लिख देता हूँ ज़्यादा विकेट मिलता है, इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सेकेंड इनिंग में स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिलता है और फर्स्ट इनिंग में फास्टर बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है, फर्स्ट इनिंग के बॉलर बॉल, बॉलिंग में, ठीक है। और यहाँ पे सेकेंड इनिंग के बॉलिंग में स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिलता है, ठीक है। अब बैटिंग पिच होगा तो वहाँ पे स्पिनर की पिटाई भी हो जाती है, लेकिन यहाँ पे जब यह टीम यहाँ पे यह जब चेजिंग करने जाएगी तो यह भी मिडिल ऑर्डर में ज़्यादा रन बनाने की कोशिश करती है, मिडिल ऑर्डर में, ठीक है। और उसी कंडीशन में स्पिनर को विकेट मिलता है, क्योंकि उस टाइम यह सोचेगी कि यहाँ पे चलो कुछ रन बना, मतलब पावर प्ले के बाद, ठीक है, पावर प्ले के बाद जब रन बनाने की कोशिश किया जाता है तो उस कंडीशन में स्पिनर आते हैं, इसलिए सेकेंड इनिंग में स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिलता है। तो मैंने यहाँ पे यह दोनों किस बॉलर को लेना है मैंने उसके बारे में बता दिया, ठीक है। अब चलिए टीम कैसे बनाना है, तो यहाँ पे पावर प्ले में इसका विकेट गिर सकता है, तो इसका केवल एक ही बॉलर लेना है, मतलब एक ही बैट्समैन लेना है, या ऐसा कर सकते हो इन तीनों में से केवल एक ही बैट्समैन ले सकते हो। अब उसके बाद देखो, जब यह बैटिंग करने आएगी, मतलब यह चेजिंग करने आएगी, तो हो सके कि इसके दोनों ओपनर ही यहाँ पे 100 प्लस रन बना दे या 50 प्लस रन बना दे, 70 प्लस रन बना दे, इसके दोनों ओपनर ही, इसलिए इसके दोनों ओपनर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद ध्यान से सुनिएगा, यह पहले बैटिंग कर रही है ना, तो यहाँ पे यह जो प्लेयर है 6 नंबर और 5 नंबर, इस प्लेयर का सिलेक्शन कम होता है, तो इसी प्लेयर को हम लोग बोलते हैं ट्रंप प्लेयर, ठीक है। इस प्लेयर का यहाँ पे भी सिलेक्शन कम होगा और इसका भी यहाँ पे 6 7 तक इसका सिलेक्शन कम होगा, तो इसको बोलते हैं ट्रंप प्लेयर। अब आपको यहाँ पे ट्रंप प्लेयर को कैसे लेना है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, कोई नहीं बताएगा, ठीक है। मान लो यह टीम पहले बैटिंग करती है तो इसका विकेट गिरने का चांसेस ज़्यादा रहेगा, विकेट गिरेगा ही गिरेगा, गारंटी होता है। तो इसका जो यहाँ पे बी फाइव है इसको आप लोग अपने टीम में रख सकते हो, चाहे स्मॉल लीग हो या GRAND LEAGUE हो, इसके ट्रंप प्लेयर को अपने टीम में रख सकते हो और इसके ट्रंप प्लेयर को अपने टीम में नहीं रख सकते हो। कारण क्या है, क्योंकि सेकेंड इनिंग में हो सके कि यह 150 रन ही पे, 150 रन पे ही आउट हो जाए, चाहे इसका 8 विकेट गिरे या 10 विकेट गिरे, ठीक है, 150 रन पे ही इसका 10 विकेट गिरे, तो इसके यहाँ पे जो इसके मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है इसको खेलने का मौका भी नहीं मिल सकता है, इसके खेलने का मौका नहीं मिलेगा, जिसके चलते इसको आपको नहीं लेना है। लेकिन इसको खेलने का मौका जरूर मिलेगा। कभी-कभी रेयर कंडीशन होता है जिस कंडीशन में यहाँ पे यह दोनों अच्छा खासा रन बना देते हैं ओपनर, तो इसको खेलने का मौका नहीं मिल पाता है, लेकिन ज़्यादा टाइम इन दोनों को खेलने का मौका मिलेगा और इसको खेलने का मौका नहीं मिलता है, क्योंकि जब रन पता होता है, हाँ 200 प्लस रन जब बना देगा, 200 प्लस रन जब यह बना देगा तो इसके मिडिल ऑर्डर को खेलने का मौका मिलेगा। तो आपको यह भी देखना होगा कि यह टीम कैसा है, अगर यह टीम मजबूत है, मजबूत टीम है, या ऐसा भी है कि इसके बॉलर बहुत ही ज़बरदस्त है, तो इसके बॉलर ज़बरदस्त है तो इसके विकेट गिरा सकते हैं, तो उस कंडीशन में आप लोग इसको रख लेना है। लेकिन नॉर्मल जो सिचुएशन हो सकता था मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो आपको यहाँ से एक लेना है बैट्समैन, उसके बाद यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, यहाँ से यानी कि B three, B four, B five, B six, यहाँ से कम से कम आपको एक लेना ही लेना है, ठीक है। यहाँ से एक लेना है, यहाँ से एक लेना है, और इधर से एक बैट्समैन को ले सकते हो।
मतलब लेना है क्योंकि बैटिंग पिच है, अगर बॉलिंग पिच रहेगा तो आपको इधर से बॉलर को लेना है। उसके बाद इधर के स्पिनर बॉलर को आप लोग ले लेना, यानी कि बी एट और बी नाइन, यहाँ से आप लोग एक स्पिनर बॉलर को ले सकते हो। देखो यहाँ पे एक दो तीन चार प्लेयर हुआ, ठीक है। और एक फास्टर बॉलर को आपको अपने टीम में रखना होता है, यानी कि मान लो यह सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करने आएगी तो क्या बात हुआ, मतलब इसके फास्टर बॉलर जो सबसे ज़्यादा, मतलब दोनों टीमों में तो कोई ना कोई faster bowler best faster bowler होता है, ठीक है। तो इसके एक फास्टर बॉलर को, मेन फास्टर बॉलर को लेना है। अब यहाँ पर पांच प्लेयर आपको इसको लेना है और यहाँ पे छः प्लेयर आपको इसको लेना है, ठीक है। अब छः प्लेयर में दो फास्टर बॉलर यहाँ पे कंफर्म हो गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे यह तीनों बॉलर है, इसमें से भी चाहो तो आप लोग एक बॉलर को ले सकते हो, यानी कि तीन बॉलर आप इसके, इसका तीन बॉलर ले सकते हो और इसका आपको केवल दो बॉलर ही लेना है, या एक बॉलर के साथ भी जा सकते हो, इसके बैट्समैन बढ़ा सकते हो या फिर मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन को बढ़ा सकते हो। मैंने कंडीशन समझा दिया कि इसके बॉलर को उतना ज़्यादा विकेट मिलने का चांसेज नहीं रहेगा और इसके बॉलर को ज़्यादा से ज़्यादा विकेट मिलने का चांसेज रहेगा, इसलिए आप लोग इसको, इसके तीन बॉलर को ले सकते हो और इसका एक या दो बॉलर को ले सकते हो। तो पांच प्लेयर आपको इधर से लेना है और इधर से तीन बॉलर आपने ले लिया और उसके बाद यहाँ पे यह दोनों ओपनर आपको ले लेना है, तो पाँच हो गया और इधर से एक कोई बैट्समैन को ले लेना है, ठीक है। इधर से कोई एक बैट्समैन, यानी कि छह प्लेयर यहाँ पे कंफर्म हो गया। अब एक यहाँ पे एक और बात सुनो, अगर यहाँ पे इसके कोई ओपनर है इसका, ठीक है, और वो अच्छा फॉर्म में नहीं है, ठीक है, अच्छा फॉर्म में नहीं है, तो GRAND LEAGUE के टीम में आप लोग उसको रख करके जा सकते हो और उसको कैप्टन बना सकते हो। GRAND LEAGUE के टीम में अच्छा फॉर्म में नहीं है, इसका सिलेक्शन कम है, जब इसका सिलेक्शन कम रहेगा तो GRAND LEAGUE के टीम में आप लोग इसको कैप्टन बना सकते हो और स्मॉल लीग के टीम में इसको छोड़ सकते हो, क्योंकि इसका सिलेक्शन कम है और फॉर्म नहीं है, तो हो सके कि इस मैच में भी वह फ्लॉप चला जाए, ठीक है। तो फ्लॉप जाएगा तो इसलिए सिलेक्शन इसका कम रहेगा, तो स्मॉल लीग में आप लोग छोड़ सकते हो, लेकिन GRAND LEAGUE के लिए यह बहुत ही अच्छा प्लेयर हो जाएगा, आपका ट्रम्प प्लेयर हो जाएगा, आपका किंग प्लेयर हो जाएगा और कैप्टन का भी पिक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मान लो यह 150 रन बनाया तो हो सके कि यह यहाँ पे 60 रन प्लस बना दे, 50 रन प्लस बना दे, 40 प्लस रन बना दे, क्योंकि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा सा ईजी होता है। तभी इसके यहाँ पे इसके जो कैप्टन है इसका, इसने टॉस करके पहले टॉस जीत करके पहले बॉलिंग लिया है और बाद में बैटिंग करने का सोचा है, ठीक है। तो इन सभी फैक्टर को आप लोग यूज करके जब आप लोग एक बेस्ट, बेस्ट dream11 का टीम बनाओगे तो 100% गारंटी के साथ आप लोग जीतोगे।